हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपकी प्यारी कुक्कू और आज की कहानी है एक मूर्ख चोर की। एक बार की बात है, राजा अकबर के राज्य में एक धनी व्यापारी को लूट लिया गया। दुख से व्याकुल व्यापारी न्याय की तलाश में अकबर के कचहरी में गया। अकबर ने बीरबल से लुटेरे को खोजने में मदद करने के लिए कहा। व्यापारी ने बीरबल से कहा कि उसे शक है कि चोर उसका ही कोई नौकर हो सकता है। व्यापारी का इशारा पाकर बीरबल ने सभी नौकरों को बुलाकर एक सीधी लाइन में खड़े होने को कहा। इसके बाद उसने सभी से चोरी के बारे में पूछा, जैसा कि अपेक्षित था, क्योंकि चोर कभी खुद नहीं कबूल करता है। सभी ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। फिर बीरबल ने उनमें से प्रत्येक को समान लंबाई की एक छड़ी सौंपी। बीरबल ने कहा, कल तक डाकू की लाठी दो इंच बढ़ जाएगी। अगले दिन जब बीरबल ने सबको बुलाकर उनकी लाठी देखी तो एक नौकर की लाठी दो इंच छोटी निकली। बिना समय गवाए बीरबल ने घोषणा कर दी कि यही नौकर चोर है। व्यापारी द्वारा असली चोर को खोजने के रहस्य के बारे में पूछे जाने पर बीरबल ने कहा, यह सरल था। चोर ने अपनी छड़ी को दो इंच तक काट दिया था, इस डर से कि यह आकार में बढ़ जाएगा।